हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तंत्र मंत्र रिलेटेड चैनल Mantralipi में आप सबका स्वागत है। जिन लोग इस चैनल में नए आए हैं तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साइड में दिया गया बेल आइकन के ऊपर ऑल बटन जरूर प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल में हमेशा तंत्र मंत्र टोना टोटका जड़ी बूटी रिलेटेड वीडियो आते रहते हैं। आप जब भी ऑल के ऊपर प्रेस करेंगे आपको हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन पहले मिलेगा। हेलो दोस्तों, शरीर बंधन करने के लिए आज और एक ठो मतलब एक ठो नहीं तीन ठो यंत्र लेकर आए हो। इस यंत्र को आप अगर धारण करेंगे, साथ में कुछ जड़ी बूटी भी बोलूँगा, उस जड़ी बूटी को एकत्रित करके आप अगर किसी भी मतलब कवच के अंदर, तांबे का या तीन धातु का कवच के अंदर ये तीन यंत्र और जड़ी बूटी मिलाकर धारण करेंगे, आपका शरीर हमेशा के लिए बंद रहेगा और आपका ऊपर किसी भी तरह कोई भी भूत प्रेत जादू टोना ऊपरी बाधा तंत्र मंत्र बाधा चालान बाधा या किसी भी कुपरी कलाम बाधा या मसानी किसी भी प्रकार का कोई भी चीज़ आपका ऊपर प्रभावी हो नहीं पाएगा। इस यंत्र को मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ। पहला यंत्र को ये बंगाली में लिखा हुआ है, तो इस यंत्र में चार कॉर्नर में आपका नाम होगा, मतलब आप जिसके लिए मतलब इस इस कवच को बनाएंगे उनका नाम होगा, मतलब जो धारण करेगा उनका ही नाम होगा। चार कॉर्नर में उनका नाम लिखेंगे और इसका बीच में जो जो अक्षर है, जैसे सिंबल है वैसे ही आप बैठा देंगे, क्योंकि बंगाली का अक्षर है, इसको हिंदी में ट्रांसलेट हो नहीं पाएगा क्योंकि ये जो अक्षर है वैसे ही लिखा हुआ है। तो ये पहला वाला यंत्र है और दूसरा वाला यंत्र है तो इसमें हिंदी थोड़ा मैं लिख कर एडजस्ट कर लिया। इसका ऊपर में लिखा हुआ है ओम हुंग फट शाह और मतलब त्रिभुज है, त्रिभुज के अंदर में मिडल में हुंग लिखा हुआ है और दो साइड में रक्ष रक्ष लिखा हुआ है और नीचे में ओम हुंग फट शाह लिखा हुआ है। और तीसरा वाला जो यंत्र है, इस यंत्र में मतलब आप जैसे कोई लड़का के लिए बनाएंगे तो उस लड़का का एक मतलब छवि आंकेंगे, मतलब भोजपत्र के ऊपर में, और उसका हाथ पैर मतलब सब कुछ आंक लेंगे। आंकने के बाद उसका मतलब सर का ऊपर में ओम लिखेंगे और उसका राइट साइड में रिंग लिखेंगे हाथ का ऊपर में, और लेफ्ट साइड में हाथ का ऊपर में क्रिंग क्रिंग लिखेंगे और राइट पैर में साइड में हुंग लिखेंगे और पैर दोनों का मिडल में शाह लिखेंगे और लेफ्ट पैर का साइड में फट लिखेंगे और नीचे में नाम लिख लेंगे। ये तीन यंत्र आपको बनाना है। इस तीन यंत्र बनाने के लिए आपको भोजपत्र चाहिए और साथ में गोरोचन, कुमकुम और जाफरान काली, ये तीनों को मिला लेंगे। मिलाने के बाद आप भोजपत्र में मतलब शनि मंगलवार के दिन भोजपत्र में शुद्ध पवित्र होकर शाम के टाइम में धूप दीप जलाकर इस यंत्र को अंकन करेंगे, मतलब ये तीनों यंत्र अंकन कर लेंगे। इस यंत्र को अनार के कलम से लिखेंगे।
और ये यंत्र बनाने के बाद जो मंत्र बताया था यंत्र जगाने के लिए मुस्लिम मंत्र दिया था, उस मंत्र से सात बार पाठ करके एक एक यंत्र के ऊपर तीन बार फूक मारेंगे। फूक मारकर इस यंत्र को जगाएंगे। और कुछ सामग्री है वो सब भी आपको मतलब जुगाड़ कर लेना है। जैसे बंसी है, जो मछली पकड़ने वाला बंसी होता है, सात ठो बंसी आपको चाहिए। सात ठो सूच चाहिए, जो मतलब जो सिलाई करने वाला सूची होता है वो सूच चाहिए। सात प्रकार के कांटा चाहिए, ये आपको अरेंज कर लेना है। सात बंसी से उसका कांटा वाला हिस्सा को तोड़कर उसको देना है और सूच का उसका ऊपरी वाला हिस्सा और नीचे वाला हिस्सा को तोड़ के देना है। और सात प्रकार का कांटा का ऊपरी वाला हिस्सा को आपको देना है, जो कांटा वाला हिस्सा को आपको तोड़ के देना है थोड़ा थोड़ा। और कुछ सामग्री बोलूँगा वो आप अगर कर सकते तो कर लेंगे, नहीं तो नहीं कर सकते तो नहीं करेंगे तब भी चलेगा। जैसे सातपुर का मिट्टी है, जैसे श्यामपुर हो गया या श्रीरामपुर हो गया, इस टाइप का जो स्थान के लास्ट में पुर लिखा हुआ है, मतलब ऐसे स्थान में आप जब भी जाएंगे थोड़ा थोड़ा मिट्टी आप लेकर आएंगे, सब मिट्टी को इकट्ठा कर लेंगे और वह से थोड़ा सा मिट्टी उसमें डाल देंगे। और साथ में इंद्रजाल, ब्रह्मजाल, मायाजाल, ये तीनों से थोड़ा थोड़ा काट कर दे देंगे। और कुछ जड़ के, जैसे वीडियो मैं पहले ही बना चुका हूँ, कुछ जड़ी बूटी जड़ जैसे देने के लिए उसके अंदर में, जैसा मुना मुनी का फल आपको देना है, उसमें सफ़ेद लाजवंती का जड़ देना है, सफ़ेद गुड़हल की जड़ देना है, बेल का जड़ देना है, गुलर का जड़ देना है, श्यावड़ा वृक्ष की जड़ देना है, अपमार्ग की जड़ देना है, विशालाकरणी का जड़ देना है, काले धुतरा का जड़ देना है, सफ़ेद आँख का जड़ देना है, बिना फल वाला इमली का जड़ देना है, भूतराज वृक्ष की जड़ देना है, राहु चंडाल वृक्ष की जड़ देना है, बाबुल वृक्ष की जड़ देना है। और एक होता है गुए बाबला बोल के, गुए बाबुल होता है जो गंध निकालता है, उस बाबला का मतलब उस बाबुल का जड़ देना है। नींबू की लता का जड़ देना है, बिना फल वाला नीम के जो पेड़ होता है उसका जड़ देना है, ताल वृक्ष की जड़ देना है, पीपल वृक्ष की जड़ देना है, नागफनी वृक्ष की जड़ देना है, बांस का जड़ देना है, खस का जड़ देना है, कला वृक्ष की जड़ देना है, गुंजे के जड़ देना है, गुंजा का जो पौधा आता है उस वृक्ष के जड़ देना है, अनंत मूल का जड़ देना है, श्मशान में उगी हुई तुलसी, उस तुलसी को भी आपको लाना है शनि मंगलवार के दिन, और लाने के बाद उसको धोकर किसी मंदिर में लेकर उसको पूजा कर लेंगे और उसका जड़ भी आपको साथ में देना है। साथ में सफ़ेद अपराजिता, नील अपराजिता, सफ़ेद आँख, इस सबको आपको इकट्ठा कर लेना है, करके उससे थोड़ा थोड़ा परिमाण आपको जड़ उसमें दे देना है। ये किसी भी तीन धातु का कवच या चांदी का कवच के अंदर उसको भर लेंगे, भर के आप धारण करेंगे।
इस वीडियो में जितना सामग्री बोला हूँ और जो तीन यंत्र है, इस तीन यंत्र बनाकर साथ में जो सामग्री है सबको इकट्ठा करके किसी भी कवच में भरकर आप जब भी धारण करेंगे, आपका ऊपर किसी प्रकार का कोई भी तंत्र मंत्र जादू टोना ऊपरी बाधा भूत प्रेत बाधा जिन ब्रह्म राक्षस बाधा कुछ भी आपका ऊपर प्रभाव दिखा नहीं पाएगा। यही है पूरा विधि इस कवच को बनाने के लिए। इस वीडियो का जानकारी अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे। इस चैनल से जुड़ा रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। धन्यवाद।